बकरों से भरे ट्रक को रोका जा रहा है Maharashtra के बॉर्डर पर। भूख प्यास से तड़प कर मर रहे हैं बकरे। उद्धव ठाकरे कुर्बानी को लेकर नया फरमान क्यों नहीं जारी कर रहे हैं? मैं islamuddin khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. एक अगस्त को bakra eid है और अब कुछ ही पल यानी कि दो दिन बचे हुए हैं। इस मौके पर कुर्बानी की परंपरा रही है, लेकिन कोरोना की वजह से उद्धव ठाकरे ने दिशा निर्देश प्रतीकात्मक तौर पर कुर्बानी देने की अपील की थी। अब इसको लेकर कई सवाल उठने लगे हैं। कई लोगों ने उद्धव ठाकरे को चिट्ठी लिखी, बकरे तो ऑनलाइन खरीद लेंगे लेकिन कुर्बानी प्रतीकात्मक तौर पर कैसे होगी। उद्धव ठाकरे ने कुर्बानी को लेकर अभी तक कोई नया फरमान जारी नहीं किया है। उद्धव ठाकरे ने पहले ऑनलाइन बकरे खरीदने की गाइडलाइन तो जारी की थी, तो बकरे क्यों जगह-जगह बॉर्डर पर रोके जा रहे हैं? आखिर इसकी वजह क्या है? अब तक सैकड़ों बकरे भूख और प्यास से गाड़ियों में मर चुके हैं, जिसकी तस्वीरें काफ़ी सोशल मीडिया में Viral हो रही हैं। क्या यही वो उद्धव ठाकरे हैं, सिर्फ गाइडलाइन जारी करते हैं? ऑनलाइन बकरे खरीदें तो बकरे ले जाने और ले आने में रोका क्यों जा रहा है? आखिर फिर कुर्बानी के लिए नए दिशा निर्देश क्यों नहीं दिए जा रहे हैं? सभी राज्य नेता इस पर उद्धव ठाकरे से बात कर रहे हैं, लेकिन उद्धव ठाकरे हैं कि मानने को राजी नहीं है। उनकी तरफ से कुर्बानी के दिशा निर्देश को लेकर अभी तक कोई इजाज़त नहीं दी गई। अब इस त्यौहार को लेकर तमाम तरीके से राजनीतियां भी शुरू हैं। पहले हम आपको ध्यान यहां इस तस्वीर पर आकर्षित करना चाहेंगे। ये तस्वीर देखें, ट्रक में लदे बकरे और दूसरी तरफ मरे पड़े हुए बकरे की कतार क्या दर्शाता है। ये गरीब किसान जिन्होंने सालों साल मेहनत की, यही नहीं बल्कि कर्ज लेकर इन बकरों को लेकर ये आ रहे थे। इनका सालों का मेहनत व कर्ज लिया हुआ पैसा सब पानी में डूब गया। यही नहीं, काशी मीरा पुलिस स्टेशन के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक हजारे ने बताया कि एफआईआर दर्ज की गई है। लगभग 111 बकरे भी जब्त किए गए हैं। अब तक कई व्यापारियों को भारी नुकसान हुआ है, लेकिन व्यापारियों ने कर्ज लेकर बकरा खरीदी थी और उनके बकरे Maharashtra के बॉर्डर पर ही रोक दिए गए हैं। यही वजह है कि व्यापारियों ने चेतावनी दी है कि अगर बकरों को Maharashtra में जाने नहीं दिया गया तो वो आत्महत्या कर लेंगे। मगर उद्धव ठाकरे हैं कि bakra eid की कुर्बानी को लेकर अभी तक कोई नया दिशा निर्देश जारी नहीं किए हैं। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.